हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार। मैं हूं प्रमोद और आप देख रहे हैं Master Dramebaaz. आज की वीडियो है खास तीसरी से आठवीं क्लास के बच्चों के लिए और आज की वीडियो में आपको क्या क्या पता लगेगा, किस किस चीज के बारे में आप सीखोगे। देखिए, सबसे पहले आप सीखेंगे मीनिंग ऑफ genders, यानी genders होते क्या हैं, उनका मीनिंग क्या होता है। उसके बाद आप सीखेंगे types of genders, यानी genders कितनी तरह के होते हैं वो भी आपको पता लग जाएगा। इसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा rules of changing masculine gender into feminine gender, यानी masculine gender से फेमिनाइन genders कैसे बनाते हैं। मैं आपको सिखाऊंगा 5 टॉप रूल्स जिसे आप सीखकर किसी भी gender को चेंज कर सकते हैं, बड़ी आसानी से चेंज कर सकते हैं। हाँ, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, अच्छी ना लगे तो डिसलाइक करके मुझे कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता देना कि सर जी ये टॉपिक समझ में नहीं आया है, मैं कुछ दूसरे तरीके से फिर इसको कराऊंगा। ओके, चलिए सबसे पहले देखते हैं कि genders का मतलब क्या होता है, genders होते क्या हैं। प्यारे बच्चों, genders को हम हिंदी में लिंग कहते हैं और इसका मतलब क्या होता है। देखिए, genders जो लिंग होते हैं प्यारे बच्चों, टेल अस, वो हमें ये बताते हैं, क्या बताते हैं genders, क्या बताते हैं, वेदर अ नाउन, कि कोई नाउन जो होती है ना, कोई व्यक्ति है, कोई चीज है या कोई स्थान है, कोई भी नाउन बिलोंग्स टू, वो संबंध रखती है किससे, the male sex, यानी वो नाउन किस जाति से संबंध रखती है, क्या वो मेल जाति से संबंध रखती है, यानी क्या वो पुरुष जाति से संबंध रखती है, फीमेल सेक्स, या फिर वो महिला जाति से संबंध रखती है, या फिर वो स्त्री जाति से संबंध रखती है वो नाउन। इसके बाद है और टू नीदर, या फिर किसी से भी नहीं रखती, ऑफ the two, ना मेल से संबंध रखती ना फीमेल से संबंध रखती। यानी genders ऐसे शब्द होते हैं, ऐसे वर्ड्स होते हैं जो हमें ये बताते हैं कि एक नाउन पुरुष जाति से संबंध रखती है या फिर वो स्त्री जाति से संबंध रखती है या फिर वो किसी भी जाति से संबंध नहीं रखती। समझ में आ गया प्यारे बच्चों? अब हम देखते हैं genders की टाइप्स कितने तरह की होती है। बेसिकली genders 4 तरह के होते हैं मेरे प्यारे बच्चों। कितनी तरह के? 4 तरह के होते हैं। सबसे पहली टाइप होती है masculine gender. कौन सी होती है? मैस्कुलिन gender होती है, जिसे हम हिंदी में कहते हैं पुल्लिंग। क्या कहते हैं भाई? पुल्लिंग। इसके एग्जाम्पल है देखिए, बॉय और मैन, यानी लड़का और आदमी, ये हैं मैस्कुलिन gender के एग्जाम्पल्स, क्योंकि ये हमें मेल जाति को इंडिकेट करते हैं। मेल जाति से यानी पुरुष जाति से पुल्लिंग जिसे हम कहते हैं उसको डिनोट करते हैं, उसके बारे में बताते हैं। दूसरी टाइप है आपकी फेमिनाइन gender. कौन सी है प्यारे बच्चों? Feminine gender. इसे हम हिंदी में कहते हैं स्त्रीलिंग। क्या कहते हैं? स्त्रीलिंग कहते हैं। इसके एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि गर्ल और वुमेन, वुमेन, गर्ल और वुमेन यानी लड़की और औरत। ये किस चीज के बारे में बताते हैं? अरे फीमेल जाति के बारे में बताते हैं, स्त्री जाति के बारे में बताते हैं, इसलिए तो कहते हैं हम इसे स्त्रीलिंग यानी फेमिनाइन gender. थर्ड टाइप है प्यारे बच्चों, वो होती है आपकी common gender, यानी जो कॉमन नाम लिए जाते हैं, कॉमन वर्ड्स हम यूज करते हैं जो दोनों के लिए यूज किया जा सकता है, यानी मेल भी होता है और फीमेल भी होता है, यानी उस वर्ड को हम मैस्कुलिन gender भी कह सकते हैं, फेमिनाइन gender भी कह सकते हैं। एग्जाम्पल देखिए, पेरेंट। पेरेंट हम मम्मी के लिए भी यूज कर सकते हैं, पापा के लिए भी यूज कर सकते हैं, दोनों इसमें शामिल होते हैं, मम्मी भी पापा भी। मम्मी है स्त्री, पापा है क्या? पुरुष हैं, दोनों को मिला देंगे तो कॉमन बन जाएगा ना, इसलिए ये common gender है, ठीक है। इसके बाद देखिए बेबी। बेबी भी common gender है। क्यों है? क्योंकि हम छोटी सी लड़की को, छोटी सी लड़की को और छोटे से लड़के को बेबी कह देते हैं। उसमें हम ये नहीं कहते कि लड़का है या लड़की, उसको बेबी ही बोलते हैं ना, तो वो common gender हो गया। कौन सा gender हो गया भाई? common gender हो गया ना। हाँ, थर्ड टाइप देखिए, थर्ड तो हो चुकी भाई, फोर्थ टाइप देखिए वो होती है neuter gender. कौन सी होती है? Neuter gender. Neuter gender क्या होता है? neuter gender एक ऐसा gender होता है जो न्यूट्रल होता है, यानी ना तो वो मेल होता है और ना ही फीमेल होता है। इसमें ऐसी वस्तुओं को शामिल किया जाता है जो लाइफलेस होती हैं, जिनमें जान नहीं होती, जैसे कि बुक क्या है? लाइफलेस है, ये न्यूट्रल gender है, न्यूट्रल gender है, न्यूट्रल बोलेंगे, ठीक है, neuter gender है। इसके बाद टेबल, टेबल में जान होती है क्या? नहीं होती, न्यूट्रल gender है। मेल फीमेल कुछ नहीं होता टेबल का, टेबल टेबल होती है भाई, ना ये स्त्री जाति होती ना ये पुरुष जाति होती। इसके बाद है पेन, पेन भी क्या है? neuter gender है, ना ये स्त्रीलिंग होता ना ये पुल्लिंग होता। क्लियर है सबको? टाइप्स क्लियर हो गए ना प्यारे बच्चों? समझ में आ रहा है ना प्यारे बच्चों? हाँ समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में टाइप कर दो कि सर जी समझ में आ गया, बिल्कुल समझ में आ गया है।
और वीडियो को लाइक नहीं किया ना अभी तक, कर दो लाइक, जल्दी सी करो, शाबाश, लाइक करो वीडियो जल्दी सी। अब हम पढ़ेंगे क्या कि masculine gender से फेमिनाइन gender कैसे बनाते हैं, genders को चेंज करना सीखते हैं। 5 रूल मैं आपको सिखाऊंगा, इसके बाद समस्या का समाधान हो जाएगा। आप किसी भी वर्ड को चेंज कर सकते हैं, उसके gender को चेंज कर सकते हैं ये 5 रूल लगा करके। चलिए देखते हैं 5 रूल्स कौन कौन से होते हैं। प्यारे बच्चों, मैस्कुलिन से फेमिनाइन बनाने का सबसे पहला रूल है, क्या होता है? अरे कुछ भी नहीं होता, ये रूल सिंपल है। जो वर्ड आपका आया है ना, उसको फेमिनाइन बनाने के लिए, मैस्कुलिन से फेमिनाइन बनाने के लिए पूरा नया वर्ड यूज करना पड़ता है। उसमें पहले वाले वर्ड में कोई चेंज नहीं होता, बल्कि पूरा का पूरा क्या होता है, नया वर्ड इस्तेमाल होता है। इसके एग्जाम्पल देखिए, सबसे पहले है बॉय। बॉय होता है लड़का, इसका फेमिनाइन हो जाएगा गर्ल, गर्ल होती है लड़की। इसके बाद है अंकल। अंकल होते हैं चाचा जी, ताऊ जी, मामा जी, किसी को भी अंकल कह सकते हैं हम आजकल। और इसका फेमिनाइन gender क्या होता है? आंटी। क्या होता है? आंटी भी कह सकते हैं या फिर आंट भी कह सकते हैं प्यारे बच्चों। इसके बाद है फादर। फादर होते हैं पापा जी, और उनके फेमिनाइन क्या होते हैं? मदर, यानी मम्मी जी। इसके बाद है सर। सर होते हैं पढ़ाने वाले सर, श्रीमान जी, और इनका फेमिनाइन gender होता है मैडम, यानी श्रीमती जी। इसके बाद है मैन। मैन का मतलब होता है आदमी, और इसकी फेमिनाइन gender बनेगा, इसका फेमिनाइन gender बनेगा क्या? वुमेन। वुमेन होती है औरत, आदमी औरत। नेक्स्ट वर्ड देखिए सन। सन क्या होता है? बेटा होता है, और बेटा जो होता है ना, उसका फेमिनाइन होता है बेटी, जिसे हम कहते हैं क्या? डॉटर कहते हैं। क्या कहते हैं? सन, डॉटर, सन, डॉटर। इसके बाद है प्यारे बच्चों नेफ्यू। नेफ्यू होता है भतीजा, और इसका gender होता है क्या? फेमिनाइन gender होता है नीस। नीस होती है भतीजी। नेक्स्ट है लॉर्ड। लॉर्ड का मतलब होता है क्या? मालिक। और इसके बाद इसको चेंज करते हैं किसमें? नया वर्ड लगाते हैं ना, क्या? लेडी। लेडी का मतलब होता है मालकिन। वैसे लेडी का मतलब होता है महिला, लेकिन यहां पर क्या है? मालकिन। लॉर्ड का क्या बन जाएगा? लेडी हो जाएगा। इसके बाद है आपका डॉग। डॉग होता है कुत्ता, और इसका फेमिनाइन gender बनता है बिच। क्या बनता है? बिच। डॉग का क्या बनेगा? बिच बनेगा मेरे भाई। इसके बाद है आपका बुल। बुल होता है बैल। बुल होता है बैल, और इसका फेमिनाइन gender क्या होता है? काऊ। काऊ होती है क्या? गाय होती है मेरे भाई। इसके बाद देखिए ब्रदर। ब्रदर होता है भाई, इसका फेमिनाइन gender बनता है क्या? सिस्टर। ब्रदर का बन जाएगा सिस्टर। याद हो गया ना? साथ ही साथ याद भी कर लेना। इसके बाद है किंग। किंग होता है राजा, और इसका फेमिनाइन बन जाएगा क्वीन। क्वीन होती है रानी।
इसके बाद देखिए हॉर्स, हॉर्स होता है घोड़ा, टिकड़ी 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 घोड़ा, और इसका फेमिनाइन gender होता है मेयर। मेयर क्या होता है भाई? मेयर होता है घोड़ी। इसके बाद देखिए हस्बैंड, हस्बैंड होता है पति, पति पति पति। हस्बैंड का बनेगा क्या? वाइफ बनेगा। वाइफ क्या होती है? पत्नी होती है, पत्नी। इसके बाद देखिए कॉक, कॉक होता है क्या? मुर्गा होता है मेरे भाई, और इसका फेमिनाइन gender बन जाएगा क्या? हेन। हेन क्या होता है? अरे मुर्गी होती है। समझ में आ गया ना? ये ऐसे वर्ड्स थे जिनका फेमिनाइन gender बनाने के लिए नया वर्ड यूज किया जाता है, बिल्कुल नया फ्रेश ताजा वर्ड इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद देखते हैं हम सेकंड रूल कि हम मैस्कुलिन से फेमिनाइन कैसे बनाते हैं। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं हो जाता हूं साइड में। टिकड़ी टिकड़ी हो गया स्क्रीनशॉट, वेरी गुड। चलिए अब पढ़ते हैं सेकंड रूल। मैस्कुलिन से फेमिनाइन बनाने का, gender चेंज करने का दूसरा रूल है बाय एडिंग ESS। यानी जो वर्ड है, जो masculine gender है ना, उसमें आप सिर्फ ESS add कर देंगे, वो gender चेंज हो जाएगा। ठीक है, मैस्कुलिन से क्या बन जाएगा? फेमिनाइन gender बन जाएगा। एग्जाम्पल देखिए आपके हैं बोर्ड पर, देखो लायन, लायन होता है शेर, इसमें सिर्फ ESS लगा दो, क्या बन जाएगा? लायनेस, शेरनी। लायन का बन जाएगा लायनेस। इसके बाद है पोएट, पोएट होता है कवि, इसमें ESS लगा दो, क्या बन जाएगा? पोएटेस बन जाएगा ना, पोएटेस। नेक्स्ट है प्रिंस, प्रिंस होता है राजकुमार, ESS लगा दो, प्रिंसेस बन जाएगा। क्या बन गया? प्रिंसेस बन गई, क्या? राजकुमारी बन गई। नेक्स्ट देखिए एम्परर, एम्परर होता है शासक, ESS लगा दो, क्या बन जाएगा? एम्प्रेस बन जाएगा। और एम्प्रेस क्या होती है भाई? एम्प्रेस होती है शासिका। इसके बाद देखिए प्रिस्ट, प्रिस्ट होता है पादरी, जो चर्च में रहता है पादरी, उसका फेमिनाइन बनाना है तो ESS लगा दो, क्या बन जाएगा? प्रिस्टेस। क्या बन जाएगा? प्रिस्टेस बन जाएगा। प्रिस्ट का बन गया प्रिस्टेस। इसके बाद है होस्ट, होस्ट होता है मेजबान, और इसका फेमिनाइन बनाएंगे तो ESS लगा देंगे, क्या बन जाएगा प्यारे बच्चों? होस्ट का बन गया होस्टेस। क्या बन गया? होस्टेस बन गया। नेक्स्ट वर्ड है ज्यू, ज्यू होता है यहूदी, और इसका अगर फेमिनाइन बनाना है तो क्या करेंगे? ESS लगा देंगे ना, क्या बन जाएगा? ज्यूइश, ज्यूइश बन जाएगा, यहूदिन। इसके बाद देखिए मेयर, मेयर होता है किसी शहर का बड़ा अधिकारी या बड़ा सा क्या कहेंगे, मालिक, शहर का मालिक कह सकते हैं, मेयर, मेयर होता है। अगर हम इसको फेमिनाइन बनाएंगे क्या करेंगे? दूर हट जाओ पहले, हाँ, इसको फेमिनाइन बनाएंगे तो क्या करेंगे? ESS लगा देंगे, क्या बन जाएगा? मेयरेस, मेयरेस, मेयरेस। इसके बाद देखिए हेयर, हेयर होता है उत्तराधिकारी। क्या होता है प्यारे बच्चों? उत्तराधिकारी। इसको बनाओ, फेमिनाइन बनाओ ना, अरे ESS लगा दो, क्या बन जाएगा? हेयरेस बन जाएगा, उत्तराधिकारिन। ठीक है, उत्तराधिकारिन क्या बन जाएगा? हेयरेस बन जाएगा। नेक्स्ट वर्ड देखिए जायंट। जायंट होता है जो बहुत बड़ा होता है, ये है masculine gender. इसको फेमिनाइन बनाना है तो क्या करेंगे? अरे ESS लगा देंगे ना, क्या बन जाएगा? जायंटेस बन जाएगा, यानी जो बहुत, जिसका साइज बहुत बड़ा होता है, यानी feminine gender. जायंट का क्या बन गया? जायंटेस। क्लियर हो गया सेकंड रूल। क्या करना है? कुछ भी नहीं करना, जो है वर्ड उसमें सिर्फ ESS लगा देंगे। अब देखते हैं तीसरा रूल, कैसे हम मैस्कुलिन से फेमिनाइन gender बनाते हैं। तीसरा रूल देखिए प्यारे बच्चों, थर्ड रूल है मैस्कुलिन से फेमिनाइन बनाने का, gender चेंज करने का क्या है? By dropping the last vowel and adding ESS। ये वाला रूल है बहुत ही खास। क्या करना है? सबसे पहले क्या करना है, जो भी आपका वर्ड दे रखा है ना, कोई भी मैस्कुलिन वर्ड जो आपके सामने है उसमें एक वोवल मिलेगा। वोवल कौन सा? ये वाला A E I O U, और लास्ट वाला वोवल वो आपने ड्रॉप कर देना है। वो क्या करना है? ड्रॉप कर देना है, हटा देना है, और उसके बाद ESS लगा देना है। क्या लगाओगे? ESS। कब लगाओगे? जो आपका वोवल आएगा लास्ट में उसको हटा करके ESS लगाना है। एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं, अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए एग्जाम्पल है एक्टर। एक्टर में लास्ट में वोवल क्या है? A E I O U में से ओ आया है ना, ये ओ को हटा दो, हटा दिया ओ को, ESS लगा दो। देखो जी ACTR, ओ हमने हटा दिया, ठीक है, ESS लगा दिया, क्या बन गया? एक्ट्रेस बन गया ना, एक्ट्रेस बन गया। एक्टर का एक्ट्रेस सेम है। हंटर, हंटर में से क्या करेंगे? ई को हटा दो जी, ESS लगा दो, क्या बन जाएगा? हंट्रेस बन जाएगा। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है सर। आगे देखो टाइगर, टाइगर, टाइगर का मैस्कुलिन बनाओ ना, gender चेंज करो, ई हटा दो भाई और ESS लगा दो, क्या बन जाएगा? टाइग्रेस बन जाएगा। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है तो बीच बीच में लाइक कर दो ना। नेक्स्ट वर्ड है देखिए निग्रो। निग्रो है ना, लास्ट में आया है ओ, ओ को हटा दो और फिर ESS लगा दो, क्या बन जाएगा? निग्रेस। निग्रो का क्या बन गया? निग्रेस बन गया प्यारे बच्चों। इसके बाद देखिए एडिटर, इसमें ओ आया है, इसको हटा दो, ES लगा दो, क्या बन जाएगा? एडिट्रेस। एडिटर का क्या बन गया? एडिट्रेस। नेक्स्ट वर्ड देखिए वेटर, इसमें आया है ई, इसको हटा दो, क्या बन जाएगा? अरे ES तो लगा दो, ई हटा दिया, ESS लगा दिया, क्या बन गया? वेट्रेस बन गया।
समझ में आ गया ये रूल थर्ड, कैसे हम gender चेंज करते हैं, कैसे हम पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाते हैं। क्या करते हैं, लास्ट में आया वोवल जो भी है उसको ड्रॉप कर देते हैं, हटा देते हैं और लास्ट में क्या लगा देते हैं, ESS लगा देते हैं। समझ में आ गया। नेक्स्ट रूल देखते हैं प्यारे बच्चों, कैसे हम मैस्कुलिन से फेमिनाइन gender बनाते हैं। फोर्थ रूल कहता है प्यारे बच्चों कि हम मैस्कुलिन से फेमिनाइन कैसे बनाएंगे, बहुत आसान है। ये कहता है बाय चेंजिंग प्रीफिक्स और सफिक्स। हम प्रीफिक्स को चेंज कर देंगे और सफिक्स को चेंज कर देंगे और उसका gender चेंज हो जाएगा। अरे प्रीफिक्स और सफिक्स क्या होता है सर जी, ये तो बता दो। प्रीफिक्स होता है प्यारे बच्चों किसी शब्द से पहले लगने वाले लेटर्स को कहते हैं हम प्रीफिक्स, और किसी वर्ड के, किसी शब्द के लास्ट में लगने वाले लेटर्स को कहते हैं हम क्या, सफिक्स कहते हैं। प्रीफिक्स पहले लगने वाले, सफिक्स बाद में लगने वाले। इन दोनों लेटर्स को या ग्रुप ऑफ लेटर्स को चेंज करके हम मैस्कुलिन से फेमिनाइन बना सकते हैं, किसी भी नाउन का gender चेंज कर सकते हैं। एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए, ही गॉट, ही गॉट होता है बकरा, यहां पे आया है ही, ये है क्या, प्रीफिक्स है। हम इस प्रीफिक्स को चेंज कर देंगे, इसकी जगह शी लगा देंगे। क्या लगा दिया, शी लगा दिया। क्या बन गया, she got, यानी बकरी बन गया। प्रीफिक्स चेंज कर दिया, gender चेंज हो गया। नेक्स्ट वर्ड देखिए, मैन सर्वेंट, नौकर होता है। मैन सर्वेंट यानी पुरुष नौकर जो होता है, इसका हमने gender चेंज करना है तो क्या करेंगे, प्रीफिक्स चेंज कर देंगे। मैन इसमें प्रीफिक्स है, उसकी जगह क्या लगा देंगे, मेड लगा देंगे। क्या बन गया, नौकरानी बन गया, मेड सर्वेंट बन गया। नेक्स्ट वर्ड देखिए, ही बियर। ही बियर होता है भालू, यानी मेल जो भालू होता है उसको ही बियर बोलते हैं। ये है इसमें प्रीफिक्स, इसको चेंज करके ही की जगह क्या लगा देंगे, शी लगा देंगे। क्या बन गया, she beer बन गया, यानी भाली। भाली नहीं बोलते यार, इसको बोलते हैं भालू, जो स्त्रीलिंग होता है। She beer स्त्रीलिंग यानी फेमिनाइन भालू, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट देखो, कॉक स्पैरो। कॉक होता है मुर्गा और स्पैरो होती है चिड़िया, कोई पक्षी होता है कॉक स्पैरो, ठीक है। अब इसमें क्या है, अब इसमें क्या है, कॉक। कॉक है इसमें प्रीफिक्स, इसको हम चेंज कर देंगे, क्या, हैन लगा देंगे। कॉक की जगह क्या लगा दिया, हैन लगा दिया। क्या बन गया, हैन स्पैरो बन गया। कॉक स्पैरो का क्या बन गया बच्चों, हैन स्पैरो बन गया। नेक्स्ट वर्ड है प्यारे बच्चों ग्रैंडफादर। ग्रैंडफादर में ग्रैंड है प्रीफिक्स और ये क्या है, फादर है इसमें सफिक्स। अब इसमें सफिक्स में चेंज हो जाएगा, फादर की जगह क्या लगा देंगे, मदर लगा देंगे। क्या वर्ड बनेगा, ग्रैंड मदर। क्या बनेगा, ग्रैंड मदर। क्या होती है, दादी जी होती है ग्रैंड मदर। नेक्स्ट वर्ड देखिए, लैंडलॉर्ड यानी मालिक। लैंडलॉर्ड क्या होता है, मालिक होता है। और मालकिन कहना हो तो क्या करेंगे, इसमें जो लॉर्ड आया है ना, ये जो है सफिक्स, इसको चेंज करके हम लेडी लगा देंगे। क्या लगा दिया? लेडी लगा दिया। सेंटेंस, सेंटेंस नहीं, वर्ड क्या बन गया? लैंड लेडी बन गया। ठीक है, लैंड लॉर्ड का क्या बन गया? लैंड लेडी बन गया। इसके बाद देखिए पीकॉक, मोर जो होता है पीकॉक, पीकॉक में इसमें है ये कॉक यानी सफिक्स, इसको चेंज करके लगा देंगे हैन। ठीक है, क्या बन जाएगा? पी हैन यानी मोरनी। पीकॉक का क्या बनेगा? पी हैन बन जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए मिल्क मैन, दूधिया, मिल्क मैन, मैन की जगह क्या लगा देंगे? मेड लगा देंगे, मिल्क मेड बन जाएगा। ठीक है, ये फेमिनाइन gender बन जाएगा इसका क्या? मिल्क मेड, मिल्क मैन का बनेगा मिल्क मेड बनेगा। इसके बाद है आपका वॉशरमैन, धोबी जो होता है वॉशरमैन। ठीक है, वॉशरमैन, अब इसमें मैन है जो, इसकी जगह क्या लगा देंगे? वुमेन लगा देंगे। क्या बन जाएगा? वॉशर वुमेन बन जाएगा, धोबिन। वॉशरमैन का क्या बनेगा? वॉशर वुमेन बन जाएगा। और नेक्स्ट वर्ड देखिए son in law, son in law का क्या बन जाएगा बेटा? सन की जगह जो प्रीफिक्स आया सन, इसको चेंज करके लगा देंगे डॉटर। सन इन लॉ का क्या बनेगा? ये बनेगा डॉटर इन लॉ। क्लियर हो गया? बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए। मैं हूं फ्रेम से बाहर, आप इसको नोट कर लीजिए फटाफट से। प्यारे बच्चों, इसके बाद करेंगे हम लास्ट वाला रूल, कैसे हम masculine gender से फेमिनाइन gender बना सकते हैं, कैसे हम gender चेंज कर सकते हैं। देखिए लास्ट वाला रूल, ध्यान से देखिए। वीडियो अच्छी लग रही है तो कमेंट बॉक्स में बता दिया करो ना मुझे, बीच बीच में बता दिया करो। और वीडियो जिसने लाइक नहीं की है वो लाइक करके जरूर जाना भाई। लास्ट वाला रूल देखिए प्यारे बच्चों, लास्ट वाला रूल क्या कहता है? अरे कुछ भी नहीं कहता। लास्ट वाले रूल में बताया है we can change the gender, हम gender चेंज कर सकते हैं इन एन इरेगुलर वे, यानी एक अनियमित तरीके से हम चेंज कर सकते हैं जिसका कोई खास रूल नहीं होता। एग्जाम्पल ये है गॉड, गॉड का बनता है गोडेस। याद कर लेना, ये वाले वर्ड्स आपको यहां बिठाने पड़ेंगे। गॉड का क्या बनता है? गोडेस बनता है। लैड का बनता है क्या? लास, या इसे लैस भी बोलते हैं। लैड का लास भी बोलेंगे या फिर लैस भी बोलेंगे। ओके, ब्राइड ग्रूम, ब्राइड ग्रूम को अगर फेमिनाइन बनाना है तो इसका बनता है क्या? ब्राइड बनता है। क्या होता है ब्राइड ग्रूम? अरे ये होता है दूल्हा और ब्राइड होती है दुल्हन। इसके बाद है ड्यूक, ड्यूक का बनता है प्यारे बच्चों डचेस। क्या बनता है? डचेस। ड्यूक का बनेगा डचेस। और गवर्नर, गवर्नर का क्या बनेगा? गवर्नेस। याद रखना, इनका कोई खास रूल नहीं होता, बस ये वर्ड्स आपने दिमाग में फिक्स करने हैं। गवर्नर का क्या बन गया? गवर्नेस बन गया। और इसके बाद है मास्टर, मास्टर का बन जाएगा आपका मिस्ट्रेस। क्या बन गया? मास्टर का मिस्ट्रेस बन गया। दोबारा देख लीजिए, god, goddess, lad, lass, bridegroom, bride, duke, duchess, governor, governess, master, mistress.
ये थे आपके genders. उम्मीद है आपको समझ में आ गए होंगे। समझ में आ गए हैं अच्छी तरह से तो कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरूर जाना, बता देना सर जी समझ में आ गए हैं। हाँ, ये सारे के सारे नोट्स अपनी नोटबुक में लिख लेना, जितने भी रूल बताए हैं, टाइप्स बताए हैं, अपनी नोटबुक्स में लिख के आज के आज मुझे व्हाट्सएप नंबर पे भेज देना। जो बच्चे काम नहीं भेज रहे वो अच्छा काम नहीं कर रहे भाई, सारे बच्चे काम भेजा करो। हाँ, सारे बच्चे काम भेजा करो। जिस जिसने पिछला काम भेजा कमेंट बॉक्स में लिखो कि सर जी मैंने भेज दिया था मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, जल्दी लिख दो। शाबाश, वेरी गुड। समझ में आ गया आज का टॉपिक? वेरी गुड, समझ में आ जाना चाहिए। मिलता हूं बहुत जल्दी नई वीडियो में नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। टिल then bye bye मेरे प्यारे प्यारे बच्चों।